व्हाट्सअप गाइस आप सबका मेरे YouTube channel master of gaming में स्वागत है। तो दोस्तों, पहले तो मैं आपको विश करता हूँ हैप्पी वर महालक्ष्मी फेस्टिवल है आज। तो दोस्तों कई दिनों से मैंने वीडियो पोस्ट नहीं की थी। I am very very sorry for that पर दोस्तों हाँ मैं ट्राई कर रहा हूँ वीडियोस जल्दी पोस्ट करने के लिए। तो थोड़ा सा प्लीज़ एडजस्ट कीजिएगा। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में आपने देखा था कि हमें कमिश्नर साहब ने एक मिशन दिया था, जिसमें हमें पता करना है कि एक गैंगस्टर है माफिया, उसने थोड़े बच्चों को किडनैप किया। तो वो कौन है, उसे कहाँ बच्चे कहाँ हैं, उसे किडनैप, बच्चों को किडनैप करके कहाँ रखा गया है, वो सब। तो हमने बहुत उसका नंबर ट्रेस किया था, उसके बाद हमें पता चला था कि वो जो लोकेशन आई थी वो कैसीनो की थी और बाद में हमारा थोड़ा सर गरम हो गया और हम गुस्से से चले गए। तो दोस्तों, अभी जल्दी शुरू करते हैं। तो मैं, मैंने पहले हस्की दादा और कैरोस को इन्फॉर्म कर दिया है और हमारी पूरी टीम को भी। जब तक हम दोस्तों यहाँ पर कैसीनो और उसके बाजू वाले जो शॉप्स हैं, वहाँ की सीसीटीवी फुटेज ले लेते हैं, जिससे हमें थोड़ा इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर सके उसके बारे में। तो मैं जल्दी जाके चेक करके आता हूँ। ओके दोस्तों तो हमें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिली है उसमें से, पर जो मेन वीडियो थी दोस्तों मतलब जो सीसीटीवी जो मेन थी, उसे लगता है किसी ने डिलीट कर दिया है। आई थिंक वही माफिया ने डिलीट कर दिया होगा। इसीलिए बाकी मैंने पहले आस्की दादा को भी ये कह दिया है कि जो भी बाज कैसीनो के पास की दुकान है मतलब जो शॉप्स है, बैंक है, सब कुछ वो कैरोस और हस्की दादा ही सीसीटीवी इकट्ठा कर लेंगे। जब तक हम आ, एक काम करते हैं अपनी टीम को जाके कहते हैं कि उसकी जो अगली का भी फ़ोन नंबर आया कॉल आया है होगा तो वो कॉल कहाँ से कौन सी लोकेशन से है? क्योंकि मुझे अभी अभी कॉल आया कि एक और वीडियो भेजा है किसी उसने वही माफिया ने। तो अभी मैं जा रहा हूँ अपने पुलिस स्टेशन को। तो यहीं कहीं है, यहाँ मेरा पुलिस स्टेशन के टकरेगा ये। तो हाँ पहुँच गए हम पुलिस स्टेशन को। तो मैं जाके वहाँ चेक करके आता हूँ।
तो दोस्तों अभी तो वो वीडियो प्ले नहीं हो रहा है क्योंकि पता नहीं कुछ सिग्नल प्रॉब्लम है। अरे यार टकरा गए। तो वो वीडियो प्ले नहीं हो रहा है, इसलिए हम वो वीडियो अभी नहीं देख सकते हैं। पर दोस्तों हमें हस्की दादा का फ़ोन आया है कि उन्हें कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है, तो जल्दी वो इन्फॉर्मेशन देखते हैं कि वो इन्फॉर्मेशन हमारे यूज़फुल है या फिर नहीं। तो यही हस्की दादा है। ओके तो मैं आ गया हूँ, अब चलो जल्दी बात कर लेते हैं। ओके दोस्तों तो हमें बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिल गई है सारे शॉप में से। तो दोस्तों ये तो कैसीनो है, हमें ये पता चला है कि ये जो बंदा था वो एक कार में से आया था और उस कार का भी वो कार की का ओनर कौन है वो हमें पता कर रहे हैं। तो दोस्तों वो जो कार है वो कार से यहाँ आया था, कैसीनो में गया था, हमें कॉल किया था। उसके बाद उसने यहाँ के पास की ये जो यहाँ का एटीएम है जो आप देख सकते हैं वहाँ पर जो पास का ये जो एटीएम है, ये एटीएम से इसने पैसे लिए थे। ये देखिए ये जो एटीएम है उसने इस एटीएम से पैसे लिए थे। ये एटीएम नहीं है, सॉरी सॉरी, उसने कहा था वहाँ वो बाजू वाला कैसीनो के बाजू। पहले उसने कॉल किया, फिर उसने इस एटीएम से पैसे लिए और स्ट्रेट जाए स्ट्रेट गया हमारे गन शॉप के यहाँ, और गन शॉप के यहाँ जाके उसने गन्स खरीदी और वही गन्स खरीद के उसने बच्चों को ब्लैकमेल किया और उन्होंने उसको उनको डरा के उसने उसने बच्चों को किडनैप कर लिया। तो दोस्तों ये तो एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है। तो पहले तो मैं ये इन्फॉर्मेशन अपनी टीम को बोलने जा रहा हूँ, फिर जब से यहाँ वहाँ भगा रहे हैं ये टीम में, लेकिन हमें जल्दी बच्चों को बचाना होगा वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अरे यार मैं यहाँ क्यों आ गया? दोस्तों मैं इतने दिन के बाद खेल रहा हूँ कि एड्रेस सारे भूल गया हूँ। तो मतलब पूरे रूट्स भूल चुका हूँ कहाँ से कहाँ है। तो ओके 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 पहुँच गए हैं। तो दोस्तों मैं जाके अभी इंफॉर्मेशन दे के आता हूँ। ओके दोस्तों तो हमें बहुत अच्छा इंफॉर्मेशन मिल चुका है जो हमने बोल दिया है अपनी टीम को, तो वो भी बहुत खुश हो गई। और दोस्तों अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, यहाँ जो एक और पुलिस स्टेशन है उस पुलिस स्टेशन में भी मैं इस मिशन के बारे में बोल रहा हूँ ताकि हमें हेल्प मिल सके। तो वो यही है। और यार यार कंट्रोल नहीं रहा। सही दोस्तों तो यही है पुलिस स्टेशन वो। यहीं पास में तो बैकग्राउंड नॉइज़ को अवॉइड कीजिएगा। तो यहीं स्ट्रेट जाने पे मिलेगा हमें, यहाँ कैसीनो के पास ही होगा वो भी पुलिस स्टेशन। तो मुझे पता है। और यार तो हम अपनी बाइक से गिर गए थे। तो दोस्तों, ये वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो सकता है, लेकिन मैं ट्राई करूँगा कि ये वीडियो जल्दी से जल्दी इसी वीडियो में फिनिश कर दूँ। तो ओके, ये एक पुलिस स्टेशन है, आप नहीं जानते होगे। ये भी एक पुलिस स्टेशन है तो मैं इस पुलिस स्टेशन में भी जाके इन्फॉर्म कर देता हूँ। ओके दोस्तों तो हमने इन्फॉर्म कर दिया है। तो दोस्तों, ये जो पुलिस स्टेशन है, ये थोड़ा बड़े जो ऑफिसर्स होते हैं बड़े बड़े जैसे कमिश्नर और ऐसी क्या क्या कि बहुत बड़े बड़े जो ऑफिसर्स होते हैं, उनका पुलिस स्टेशन है और वो थोड़े छोटे ऑफिसर्स का। तो ऐसा है, अगर हमें कभी प्रमोशन मिला तो हम उस पुलिस स्टेशन में जाएँगे। लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ वहाँ जाना क्योंकि हमारे फ्रेंड्स यहाँ बन चुके हैं अच्छे। तो दोस्तों अभी अभी मुझे ये कॉल आया है कि अपनी टीम से कि एक वीडियो वो जो बफर हो रहा था, वो वीडियो लोड हो चुका है। और वो जो वीडियो है मैं अभी हस्की दादा के साथ देखूँगा, क्योंकि उनको भी मिलना चाहिए कि क्या हो रहा है। तो ठीक है, मैं मैं और हस्की दादा अभी वीडियो देख लेते हैं। ओ my God दोस्तों तो दोस्तों उस वीडियो में उसने थोड़े बच्चों, पाँच छः बच्चे हैं हाँ पाँच छः बच्चे हैं, उनको किडनैप कर दिया है। और उसने कहा है कि जो मेरे साथियाँ हैं उन्हें तुम छोड़ दो। और उन्होंने उसने तो एक बच्चे को मारने की कोशिश की है, लेकिन मारा नहीं है। उसने हमें डराने के लिए उसके हाथ पे एक चाकू से मार दिया है, उससे खून निकल रहा है, लेकिन उसने फिर उसे बैंडेज कर दिया है क्योंकि वो हमें सिर्फ डराना चाहता है। ये टीम, ये हमारी टीम को पता चल गया है कि ये कौन है। तो दोस्तों इसका नाम है, क्या की है इसका नाम, मुन्ना के की है, क्योंकि ये एक डॉन है, बहुत बड़ा माफिया था पहले। ये अपनी पूरी गैंग के साथ है ना ड्रग डीलिंग करता था, लेकिन फिर हमारी टीम ने उसे पकड़ लिया और उसके बाद वो भाग गया मुन्ना, लेकिन उसकी टीम पकड़ी गई और उसके उसे हमने तीन महीने पहले जेल में डाला था उसकी गैंग को। और दोस्तों वो अभी फिर आ चुका है और बच्चों को किडनैप करके बोल रहा है कि उसकी टीम उसको वापस चाहिए। ओके, तो हम यहाँ गिर चुके हैं। तो दोस्तों हम अभी जा रहे हैं, वो जो कार, हमें जो कार था ना जो कैसीनो के पास हस्की दादा को सीसीटीवी मिली थी, उसकी नेम प्लेट हमने देखी है।
तो वो जो नेम प्लेट है वो वहाँ यही उसके ओनर का पता करने मैं फिर स्टेशन जा रहा हूँ। फिर वहाँ पर हम पता कर देंगे, फिर हमें उसका घर एड्रेस सब पता चल जाएगा। तो ये बहुत, अब मुझे लगता है ये केस उतना मुश्किल नहीं रहा जैसे जितना पहले था। ओके तो मैं अभी जाके चेक कर लेता हूँ। ओके दोस्तों तो अभी मुझे पता चल चुका है वो कहाँ है। वो एयरपोर्ट के यहाँ रहता है और उसने बच्चों को भी शायद वहीं किडनैप किया है, के रखा है। तो दोस्तों, हमने मेरी टीम आने वाली है, उन्होंने सारे वेपन्स ले वेपन्स ले लिए हैं। तो मैं अभी जा रहा हूँ पहले उन, मैं पहले उनको सेंड करूँगा उन, मेरी लोकेशन पता करने के बाद। पहले तो मैं सीक्रेटली जाऊँगा, उस पर नज़र रखूँगा थोड़ा। फिर हम जहाँ रह रहे हैं उसके पास कुछ खतरा, बच्चों को डेंजर तो नहीं है, वो सब बोलूँगा। उसके बाद हम प्लान करेंगे कि उसे कैसे पकड़ें। तो ये जो लोकेशन है ये यहाँ यहीं की है, पीछे है घर उसका। हाँ दोस्तों, I think so यही है कि वो जो ये एरोप्लेन है, इस एरोप्लेन के बाजू वाले घर में रहता है। I think so यही है। तो हम इसे यहाँ पार कर देते हैं अपनी बाइक को। तो अपनी बाइक को तो हम यहाँ पार कर रहे हैं और अब जाके उसके घर में चेक करते हैं। ओके दोस्तों, तो मुझे पता चल गया ये वीडियो लॉन्ग होने वाला है क्योंकि ये मिशन उतना भी इजी नहीं है। क्योंकि दोस्तों वहाँ पर बहुत सारे बॉडीगार्ड्स हैं और, और उनके हाथ में बहुत सारी गन्स भी है। अरे यार, और बहुत सारी गन्स है और बच्चों को भी डेंजर है क्योंकि उनके पास मिनी गन है और वो उसका जो टारगेट है वो डायरेक्ट बच्चों पे है। अगर कुछ भी हमने उल्टा सीधा कर दिया तो बच्चों की जान जा सकती है। तो इसलिए मैंने तो ये टीम को बता दिया है। तो पहले मैं जा रहा हूँ हस्की दादा के साथ, क्योंकि हस्की दादा के बाजू जो केरोस होता है वो एक बहुत बड़ा गैंगस्टर है। तो हमें अपनी भी एक टीम बनानी होगी बहुत बड़ी, और हमें एक अच्छी प्लानिंग से अटैक करना होगा। तो ये वीडियो लॉन्ग होने वाली है, प्लीज़ इसे देखिए फुल। तो मैं प्लानिंग हस्की दादा के साथ बना लेता हूँ। तो दोस्तों हमारे यहाँ प्लानिंग कुछ भी नहीं हो पा रही है क्योंकि दोस्तों जो भी प्लान बना रहे हैं उसमें कोई तो बच्चे का एक रिस्क हो रहा है। सिर्फ बस अब मैं थक चुका हूँ, मैं जाके डायरेक्ट अटैक कर दूँगा, लेकिन मैं अच्छे संभल के जाऊँगा। मैंने टीम को बता दिया है कि मैं जा रहा हूँ। वो तो उन, उनको तो बहुत डर लग रहा है, वो कह रहे हैं कि मेरी जॉब भी जा सकती है, लेकिन मैं इन बेचारे बच्चों की जान जाने नहीं दे सकता हूँ। इसलिए मैं जा जल्दी जाके अटैक करने आ मुन्ने, मुन्ना मैं आ रहा हूँ, रुक। तो मैं जल्दी जा रहा हूँ, स्पीडली, स्पीड में मेरी ब्रेक भी फेल है, सोच लीजिए, क्योंकि मेरी ब्रेक अब काम करने वाली नहीं है। तो मैं लगता है वो प्लेन उड़ गया है, लेकिन दोस्तों ये मुन्ना के जो गैंग मेंबर्स हैं वो मैं जानता हूँ वो कैसे हैं। ये ही है एक गैंग मेंबर जो पहला जो गार्ड है उसका, मैंने इसे शूट कर दिया है। ओके तो एक स्टार मिले हमें। और ये देखिए, ये भी यहाँ का गैंग मेंबर है। ये ले तुम्हारी तो मैं सबको शूट कर दूंगा दोस्तों, मैं हाँ इन बच्चों को कुछ नहीं होने दूंगा। मैंने सीक्रेटली धीरे धीरे जा रहा हूँ और सारे गैंगस्टर्स को शूट कर दूंगा। ओ my God दोस्तों, तो मैंने बहुत सारे गैंगस्टर्स को शूट किया। देखिए वहाँ मुन्ना खड़ा है, को दिखा लेता हूँ फिर से, पास से दिखाता हूँ, रुकिए। ये देखिए मुन्ना, अरे भाई दोस्तों उसके पास भी ये है, मिनी गन है, और वो बच्चे अंदर हैं, तो उसने नहीं कहा है कि बच्चे कहाँ हैं। तो मैं अभी एक, मैंने एक हाँ गन ले ली है जिसमें नींद की गोली मैंने डाली थी, और अब मैं इस गन से उसे सुला दूंगा और उसके बाद हम उसे पकड़ लेंगे। तो वो यहीं कहीं होना चाहिए। मुन्ना कहाँ है तू? अरे यार दोस्तों, तो वो मुन्ना कहीं छुप गया है लग रहा है, तो मैं उसे थोड़ा ढूंढ के फिर आपके पास आता हूँ। ओके दोस्तों, तो मुझे मिल गया है मुन्ना, कहाँ है वो देखिए नीचे, और मैं अभी इसे शूट करने जा रहा हूँ। ओके तो ये ले, ये ले, ये ले, ये ले। ओके दोस्तों, मैं इसे शूट कर रहा हूँ, शूट कर रहा हूँ। ओ मैं गिर गया हूँ। ये ले, ये ले, ये ले। मैं इस, इसे सुला दिया है। अरे सॉरी, ये तो दोस्तों हमने इस मिशन को सॉल्व कर दिया है, हमने इसे सुला दिया है। तो मैं अपनी टीम को अभी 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 कॉल कर रहा हूँ, उसके बाद हम इसे पकड़ के इसे थोड़ा मारपीट करेंगे इसके साथ, फिर इसे अपना मुंह खोल के बताना होगा कि बच्चों को इसने कहाँ छुपा के रखा है। तो मैं जल्दी अपनी टीम के साथ जाके देखता हूँ। ओके दोस्तों, तो मैंने टीम को पकड़ बता दिया था और टीम आ चुकी थी, और उस, उस को भी वो जो माफिया था उसे टीम ने पकड़ लिया था। तो अभी मैं अपनी कार से फिर हम, हमने उससे पता कर लिया है कि वो कौन सी प्लेस पे उसने बच्चों को किडनैप करके छुपा के रखा था। तो मुझे वो प्लेस पता चल चुकी है, तो अभी मैं वहीं जा रहा हूँ उससे बच्चों को लेने। तो हम अपनी पुलिस कार में जा रहे हैं अब, क्योंकि वहाँ जो माफिया जो गुंडे होंगे उन्हें डराने के लिए हम पुलिस कार ले रहे हैं। ओके ओके ओके, कंट्रोल में, कंट्रोल में कार, बस मैं अटैक ना हूँ। अरे यार ओके, हमें जल्दी जाना होगा, बच्चों को बच्चों को बचाना होगा। बेचारे बच्चे कई दिनों से भूखे तो नहीं है, वो सब कुछ नहीं पता है हमें। तो दोस्तों, वो जो सामने दिख रहा है आपको एक, जो एरोप्लेन में चढ़ने के लिए हम यूज़ करते हैं, उसमें बीच में उसने बच्चों को वो छुपा के रखा है। तो ये है वो। ओके दोस्तों तो मैं इसको यहाँ अपनी कार को पार्क कर देता हूँ। जल्दी मैं अंदर जाके देखता हूँ कि बच्चे सेफ़ हैं या नहीं। ओके तो इसके अंदर कैसे जाते हैं? I think so यही। हाँ ओके दोस्तों। ओ यस दोस्तों, हमें बच्चे मिल चुके हैं। तो जल्दी मैं इन बच्चों को अपनी कार में लेके जाता हूँ। ओके दोस्तों तो बच्चे हमारे साथ हैं, लेकिन वो थोड़ी बेहोशी की हालत में है। क्यों तो मैंने बच्चों को उनके घर में छोड़ने जा रहा हूँ। नहीं, पहले हम उनके अपनी ऑफिस में छोड़ेंगे, फिर हम उनके पेरेंट्स के बारे, पेरेंट्स को कॉल करेंगे और उनके पेरेंट्स लेके उनके बच्चों को चले जाएँगे। फिर हम, और दोस्तों ये बहुत अच्छा मिशन हमने किया है। हमने तो अपने वो जो बच्चे थे उनको उनके घर पे छोड़ दिया है और मैं भी अपने घर आ चुका हूँ, क्योंकि आज का मिशन बहुत टायर था और हम बहुत थक चुके हैं इस मिशन से। तो दोस्तों, कमिश्नर साहब हमसे बहुत खुश हो गए हैं। I think वो हमें प्रमोशन भी दे सकते हैं। तो दोस्तों, अभी वो जो मुन्ना है उसे जेल की हवा में, जेल की हवा में है, सड़ रहा है जेल में। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बाजू का जो बेल आइकन है उसे भी ऑल पे सेट कर दीजिएगा। तो दोस्तों जल्दी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कर दीजिए ताकि मैं आपको कैरोस का फुल फेस दिखा सकूँ। और आप जानते हैं उस दिन एक स्पेशल वीडियो आएगी। तो अगर आप जल्दी 500 सब्सक्राइबर्स कर देंगे तो मैं आपको बोलूँगा कि वो कौन सी वीडियो है। और अगर आपने पूरे थाउजेंड कर दिए तो मैं आपको वो वीडियो दिखाऊँगा। तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। तो अगली वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए बाय।